क्वांटम दायरे में फंसने के अपने दिनों के दौरान Janet Van Dyne, Michelle Pfeiffer, Pym की पत्नी, होप की माँ और मूल वास्प, जो 30 वर्षों तक क्वांटम दायरे में खोई हुई थी, कांग, जोनाथन मेजर्स नामक एक निर्वासित यात्री से सामना करती है। कांग क्वांटम दायरे में फंसा एक समय यात्रा करने वाला बहुआयामी प्रतिद्वंद्वी है, जिसे अपने जहाज़ और एक उपकरण को ऑनलाइन प्राप्त करने के लिए पिम पार्टिकल्स की आवश्यकता है, जो उसे समय पर और कहीं भी जाने की अनुमति देगा। वर्तमान समय में थानोस के खिलाफ एवेंजर्स की लड़ाई के स्कॉट लैंग, पॉल रुड, एक बदला लेने वाला और एक पूर्व छोटा अपराधी जिसके पास एक सूट है, जो उसे ताकत में करते हुए पैमाने को छोटा या बड़ा करने की अनुमति देता है, एक सफल मेमोरिस्ट बन गया है और अपनी प्रेमिका होप वैन डायने, इवांगलिन लिली के साथ खुशी से रह रहा है। हैंक पिम और जेनेट वान डायने की बेटी, जिसे उसकी माँ से एक समान सूट और वास्प मेंटल सौंपा गया है। होप ने अपने पिता की कंपनी वापस ले ली है और मानवता की भलाई के लिए पीवाईएम पार्टिकल का कर रही है। स्कॉट की अब किशोर बेटी कैसी, कैथरीन न्यूटन, ब्लिप द्वारा विस्थापित लोगों की मदद करने के लिए एक बन गई है, जिसके परिणामस्वरूप उसके अपने पिता के साथ रिलेशनशिप है। विद्रोहियों पर जल्द ही एमओडीओ के के वाली कांग की सेना ने हमला कर दिया। केवल हत्या के लिए डिज़ाइन किया गया क्रीचर, जो डेरेन क्रॉस, कोरी स्टोल, पाइम का डिपेंडेंट बताया गया है, जो एंटमैन 2015 की घटनाओं के दौरान क्वांटम दायरे में सबएटॉमिक साइज़ में सिकुड़ गया था और साइबरनेटिक रूप से म्यूटेटेड हो गया था। एक बड़े सिर वाला व्यक्ति जिसे एमओडीओके के नाम से जाना जाता है, स्कॉट के हाथों अपनी मृत्यु से बच गया। लैंग्स को कांग के पास ले जाया जाता है, जो मांग करता है कि स्कॉट उसकी पावर कोर वापस पाने में मदद करे, वह कैसी को मार डालेगा। फिर स्कॉट को कोर के स्थान पर ले जाया जाता है और नीचे सिकोड़ दिया जाता है। वह लगभग डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ़ सेल्फ के समुद्र में डूब गया है। जैसे जैसे स्कॉट कोर के पास पहुँचता है, वह के तूफ़ान में है, जहाँ खुद का हर वर्जन्स एक साथ मौजूद होता है, लेकिन होप आता है और उसे पावर कोर हासिल करने में मदद करता है। हालाँकि, कांग सौदे से मुकर जाता है, जेनेट को पकड़ लेता है और हैंक के साथ उसके जहाज़ को नष्ट कर देता है। उसकी चींटियों द्वारा बचाए जाने के बाद, जिन्हें क्वांटम दायरे में भी खींच लिया गया था, तेज़ी से हुई और अति बुद्धिमान बन गई। पीआईएम स्कॉट और होप की मदद करता है क्योंकि वे कांग के लिए अपना रास्ता बनाते हैं। कांग ने अपने अन्य वेरिएंट को खत्म करने और समयरेखाओं पर फुल कंट्रोल लेने के लिए अपनी पूरी सेना को मल्टीवर्स में ले जाने के लिए पावर कोर का यूज़ करने की अपनी योजना का खुलासा किया। लेकिन विद्रोह पूरे क्वांटम दायरे को कांग के खिलाफ लड़ने के लिए लाता है और उसकी सेना हार के करीब है। कांग को स्वयं युद्ध में प्रवेश करने के लिए मजबूर किया जाता है, जिससे जेनेट को कैद से भागने और पावर कोर का पीछा करने की परमिशन मिलती है। कांग विद्रोहियों को छिपने के लिए भागने पर मजबूर करता है और लगभग हार जाती है। यह तब होता है जब हैंक की चींटियाँ युद्ध में करती हैं और विद्रोहियों के पक्ष में माहौल बदल देती हैं। लड़ाई के दौरान कैसी ने क्रॉस को बदलने और कांग से लड़ने के लिए मना लिया, हालाँकि वह अपना जीवन बलिदान कर देता है। चींटियाँ तकनीकी रूप से कांग से बेहतर हैं और आसानी से उसे मात देने में है। डॉट होप के माता पिता हैंक पिम, माइकल डगलस, एक पूर्व S H I L D agent, कीट विज्ञानी और भौतिक विज्ञानी जो सूट बनाने के बाद मूल एंटमैन बन गए और जेनेट से मिलने के दौरान कैसी ने खुलासा किया कि वह एक ऐसे पर काम कर रही है जो कॉन्टैक्ट एस्टैब्लिश कर सकता है क्वांटम दायरे के साथ। यह जानने पर जेनेट घबरा जाती है और डिवाइस को ज़बरदस्ती बंद कर देती है, लेकिन संदेश प्राप्त हो जाता है, जिसके द रिजल्टिंग एक पोर्टल खुलता है और उनमें से पाँचों को क्वांटम दायरे में ले जाता है। एंक और कैसी की चींटियाँ जो अब तक अत्यधिक विकसित हो चुकी हैं, को भी चूस लिया जाता है। स्कॉट और कैसी, जो दूसरों से अलग हो गए हैं, उन ओरिजिनल इनहेबिटेंट्स द्वारा पाए जाते हैं, जो अपने are rebelling against the ruler, जबकि होप, जेनेट और पिम एक विशाल शहर का पता लगाते हैं, उत्तर प्राप्त करें। होप, जेनेट और पाइम की मुलाकात जेनेट के पूर्व associate Lord Kriller, Bill Murray, quantum दायरे में भव्य एक्सिया समुदाय के गवर्नर से होती है, जो बताता है कि उसके जाने के बाद से चीज़ें बदल गई हैं और वह अब काम कर रहा है क्वांटम दायरे के नए रूलर कांग के लिए। तीनों को भागने और क्रिलर का जहाज़ चुराने के लिए मजबूर होना पड़ता है। इस बीच लैंग्स को विद्रोही नेता जेंटोरा, कैटी ओब्रायन, क्वांटम दायरे में समुदायों पर कांग के, के खिलाफ विद्रोह करने वाले फ्रीडम फाइटर्स के नेता ने बताया कि कांग के साथ जेनेट की भागीदारी इनडायरेक्ट फॉर्म से उसके सत्ता में आने के लिए जिम्मेदार है। जेनेट पावर कोर को ठीक करती है क्योंकि वह पिम, होप और कैसी एक पोर्टल होम से कूदती हैं, लेकिन कांग स्कॉट पर हमला करता है। इससे पहले कि वह स्कॉट को हरा सके, होप लौट आती है और वह और स्कॉट कांग और पिम पार्टिकल्स को पावर कोर में फेंक देते हैं, जिससे वे दोनों नष्ट हो जाते हैं। कैसी ने स्कॉट और होप की घर वापसी के लिए पोर्टल फिर से खोल दिया। जैसे ही स्कॉट खुशी खुशी अपना जीवन फिर से शुरू करता है, वह उस बात पर रिकंसिडरेशन करना शुरू कर देता है जो उसे बताया गया था कि कांग की मौत किसी टेरिबल इंसिडेंट की शुरुआत है, लेकिन वह इसे इग्नोर कर देता है। इमोर्टस के लीडरशिप में कांग के कई प्रकार कांग की मृत्यु की करते हैं और अपने मल्टीडायमेंशनल विद्रोह की योजना बनाते हैं।